अटारासू तीस में आजे की दिन जहासी की रानी लक्ष्मिबाई की महिला शाखा दुर्गादल की सेनापती जलकारी बाई का जन्द हुआ था कहा जाता है कि वे लक्ष्मिबाई की हमशकल भी थी इस कारण शत्रू को धोका देने के लिए वे रानी के वेश में भी युद्ध करती थी प्राया अभियत था जलकारी बाई की गाथा आज भी बुंदेल खंट की लोग गाथाओं और लोग गीतों में सुनी जा सकती है जलकारी बाई के सम्मान में 2001 में डाक्टिकट भी जारी किया गया 1963 में आज इक दिन अमेरिका के 35 राष्ट पती जॉन एफ कैनेडी की डलास में गोली मार कर हत्या कर दी गई थी पूरी दुनिया को सन करने वाले इस हत्याकान की गुथी आज तक नहीं सुलजी है अमेरिका के सबसे लोकपरी राष्ट पतियों में से एक थी उन्होंने कहा था कि यह मत पूछो की देश ने तुम्हे क्या दिया बलकि ये पूछो कि तुम्ने देश को क्या दिया उनके ऐस वक्तव से उनकी शक्सियत को समझा जा सकता है कैनेडी का भारत से भी गहरा लगाव था फिर भारत की समाज, संस्कृति और गौरो मई तिहास से प्रभावित थी कहा जाता है कि अगर उनकी अगाल मृत्यू ना होती तो भारत अमेरका रिष्टे अलग तरह से विक्सित होती भारत ने 1962 के युद में मिली हार के बाद चीन की सीमा पर नजर रखने के लिए अमेरका के U-2 जासुसी विमानों को अपने हवाई ठिकाने के इस्तिमाल की अनुमती दी थी पंडे जवाल लाल नहरू के निधन के बाद अमेरका दौरे पर गए ततकालीन भारती राष्ट पती एस रादा किश्नन और कैनेडी के बीच 3 जून 1963 को कटक के चार बतिया हवाई ठिकाने के इस्तिमाल को लेकर सैमती बनी थी चार बतिया हवाई अड़्डा दूसरे विश्यूद के समय बनाया गया था 1990 में आज एक दिन ब्रतानी प्रधान मंतरी मार्गिर ठेचर को अपना पद छोड़ना पड़ा था ठेचर को दूसरी बार पार्टी नेता बनने के चुनाव में कैबनिट ने समर्थन देने से इंकार कर दिया आलग उन्हें तब तक पद पर रहना था जब तक नेता का चुनाव नहीं हो जाता मगर ये भी तै किया गया कि वो पार्टी के नेता के चुनाओं में माइकल हैसल टाइन के सामने नहीं खड़ी हो सकती थी दरसल ये विवाद के चलते वो इस नतीजे पर पहुची कि पार्टी की एकता और अगले चुनाओं में पार्टी की जीत की बहतर संभावनाओं के लिए वो त्याग पत्र दे दे प्रदान मंत्री के निवास इस्थान डाउनिंग स्ट्रीट में उनके कार्याले की ओर से इस्थानी समय अनुसार सुबह साड़े नौ बजे बयान जारी किया गया कि थैचर ने मंत्री मंडल और महारानी को इस बारे में सूचित कर दिया है और 2005 में एंगेला मरकल पहली बाद जर्मनी की चांसलर चुनी गई थी जर्मनी की चांसलर बरने वाली वो पहली महिला थी लोगों को इस बात का शक्त था कि मर्कल के पास इस पत के लिए जरूरी दाजनीतिक इच्छा शक्ती नहीं है लेकिन अपनी द्रुन इच्छा शक्ती के कारण एक बार ही नहीं भलकि मर्कल तीन बार चांसलर बनी 1954 में पस्टमी जरूमनी के हैंबर्ग शहर में पैदा हुई मर्कल ने भौतिक विज्ञान की पढ़ाई की राजनीति में आने से पहले वेफिजी सिस्टम केमिस्ट की नौकरी करती थी जरूमनी के एक की करण के बाद 1990 में उन्होंने बुंडेल स्टाक चुनाओं में हिस्ता लिया और जीत हासल की जिसके बाद उन्होंने कई अलग-अलग मंतुराले संभाले मर्कल की कूट नीती ने उन्हें यॉरप और जरूमनी में एक अहम राजनितिक बनाया है फोक्स पत्रगा ने उन्हें दुनिया की सबसे प्रभावशाली महिला माना है परमाण उर्जा को अलविदा कहना, सेना में अनिवार सेवा खत्म करना और जमन निर्यात को पड़री पर लाना उनके महत्तपूर्ण फैसले हैं